चेतरादिकारी डाक्टर गरेश कुमार गुपता के नेतरत में इस्पक्टर अमित कुमार वा इस्पक्टर किराइम राजेश यादव की इस जोड़ी ने अपरादियों में दह्शत पैदा कर दी है आपको बताते चले के बिलारी पुलिस छेत्रादिगारी डाक्टर गड़ेश कुमार गुपता के नेत्वत में अपरादवा अपरादियों के विर्दों चलाये जा रहे ग्रफतारी अभियान के अत्रगत बिलारी पुलिस ने हत्या के मुकदमे में वांचित चल रहे 25,000 के इ अधिक्षक के निर्देशन एव पुलिस अधिक्षक ग्रामीर के कुशल पर्रवेक्षण के चलते हमने संगीन दाराओं में दर्ज मुकदमेवा पूर्ब में हुई महिला की हत्या को आरूपी अभियक रवी को भी ग्रफतार कर लिया है ये पुलिस टीम के लिए सराहनी कर बताते चले कि दिनांग 36 2022 को टेवर खास ग्राम में मौजूद एक एक खेत में अग्यात महिला का शब गद्दे में लिप्टे हुए मिला था जिसकी सूचना पाकर बिलारी पुलिस ने मौके पर पहुँचकर शब को कबजे में ले लिया था आवश्य करवाई कर शब को प राजेश यादव द्वारा जाच उपरांत मोती राम निवासी सिर्सी मुनेश निवासी उचागाओं दायाराम और दहिया निवासी तेवर खास को जेल बेज दिया गया था इंतु रवी पुत्र सुरेश निवासी गराम रसूल पुर नगली फरार चल रहा था जिसे अब थाना बिलारी पुलिस द्वारा गराम तेवर खास जाने वाले रास्ते के पास मौजूद चोडाहे से गरफतार कर लिया गया जिसमें प्रभारी निरीकशक अमित कुमार, न जेवर खास के जंगल में एक अज्यात सौ महिला का मिला था इंक के खेत में थाना बिलारी पुलिस द्वारा मौके पहुंचकर बड़ी को कपजे में लेते हुए और पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया एवं उचित धाराओं में अभियोग पंजिक्रित किया धारा 302 201 काई पीसी में अभियोग पंजिक्रित हुआ विवेचनात्मक करवाई करते हुए थाना बिलारी पुलिस के द्वारा चार अभियोग प्रकास में ले आये गए चारों अभियोग्त में से जो तीन अभियोग थे मुनेश मोती राम और दया राम इनकी गिरफतारी दिनांगी ग्यारेच है 2022 को करके जेल भेजा जा चुका है एक अभियोग्त रवी जो रसूलपूर नगली थाना मूडा पांडे का निमासी था ये फरार चल लाए था इस पे 25 एयार का इनाम मानने वरिष्ट पुलिस अदिछक महोदय द्वारा घुसित किया गया था काफी अथक प्र रास्ते पर जो तिराया है वहां से गिरफ्तार किया गया है और यह एक अच्छी सफलता है अब सारे अभियोग्त मुकदमा प्रास्तन के 227 बटा 22 के जो धारा 302 201 आई पीसी में दर्ज किया गया था सारे अभियोग्तों को जेल भेजा जा चुका है और विवेचनात्म कर वही की जा रही है